हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल major target पर। तो फ्रेंड, आज हम लोग क्लास टेन एग्जाम दो हज़ार तेईस के लिए यहाँ पे संस्कृत के काफ़ी महत्वपूर्ण मोस्ट इम्पोर्टेंट है एमसीक्यूज क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। और दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जर्व क्वेश्चंस का दूसरा पार्ट है। इस पार्ट में भी हम लोग जो है ना तीस काफ़ी महत्वपूर्ण ऑब्जर्व क्वेश्चंस को देखेंगे जो आपके बोर्ड परीक्षा में जो है ना ये सभी प्रश्न आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा दो हज़ार तेईस के बोर्ड परीक्षा में जो है ना सौ प्रतिशत पूछे जाएंगे। तो दोस्तों अगर आप भी इस बार मैट्रिक बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं ना तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों इससे पहले अगर आप संस्कृत के पहला पार्ट को नहीं देखे हैं ना तो आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग पहला पार्ट को देख लीजिएगा और आप लोग को बताएंगे कि इसका पीडीएफ आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट कहाँ पे मिलेगा। और जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं ना तो आप मेरा व्हाट्सएप नंबर ले लीजिएगा six two zero six zero seven six five six nine. इसमें आप लोग हाई बोले हाई बोले आपको जो ना व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे आज के पहले नंबर प्रश्न से एक एक क्वेश्चन को जो है ना दोस्तों अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे आज का फर्स्ट प्रश्न क्या करा है कि शिक्षक कैसा था। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ दुष्ट या फिर लोभी, और ऑप्शन सी है नवीन दृष्टि संपन्न, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ मूर्ख। तो दोस्तों ये शिक्षक जो है ना ये नवीन दृष्टि संपन्न था, यानी कि यहाँ पे जो है ना सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे दूसरा प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है कि बाघ बाघ के हाथ में क्या था। ऑप्शन ए में आपका सोने के कंगन या फिर तलवार, और ऑप्शन सी में आपका दिया मृतक का सिर या फिर खाना। तो दोस्तों बाघ के हाथ में जो है ना सोने के कंगन थे, यानी कि यहाँ पे जो है ना ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे तीसरा प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि शत्रु राज्य क्या बढ़ा रहे हैं। ऑप्शन ए में आपका दिया मित्रता या फिर शांति या फिर अशांति और कलह, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये शत्रु राज्य जो है ना अशांति और कलह बढ़ा रहे हैं, यानी कि यहाँ पे जो है ना सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ये शत्रु का अर्थ होता है दुश्मन, ठीक है, यानी कि दुश्मन राज्य क्या बढ़ा रहे हैं तो अशांति और कलह बढ़ा रहे हैं, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे चौथा प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि महान से भी महान क्या है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है आत्मा या फिर देवता, और ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ ऋषि या फिर दानव। तो दोस्तों महान से भी महान जो होते हैं ना आत्मा होते हैं, यानी कि यहाँ पे जो है ना ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे पांच नंबर प्रश्न को देखिएगा ध्यानपूर्वक, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है कि आलसशाला में आग लगने पर कितने लोग नहीं भागे। ऑप्शन ए में आपका दिया तीन या फिर पाँच, और ऑप्शन सी है चार, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ छः। तो दोस्तों आलसशाला में आग लगने पर जो है ना जो वास्तविक आलसी चार थे ना वही चार लोग नहीं भागे, यानी कि यहाँ पे जो है ना सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे छठा प्रश्न जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये और ये दोनों प्रश्न जो है आपके फाइनल मैट्रिक परीक्षा में बहुत बार पूछा जा चुका है, इसलिए जो है ना दोस्तों एक एक क्वेश्चन को जो है ना अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा छह नंबर प्रश्न क्या करा है कि प्राचीन काल में शिष्य को क्या कहा जाता था। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ छात्र और ऑप्शन बी में आपका दिया ब्रह्मचारी या फिर धनुधारी और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ अंतेवासी। तो दोस्तों प्राचीन काल में शिष्य को जो है ना ब्रह्मचारी कहा जाता था, यानी कि यहाँ पे जो है ना बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सात नंबर प्रश्न को देखिएगा, एक एक क्वेश्चन को जो है अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे सात नंबर प्रश्न क्या करा है कि गांधी सेतु पुल कहाँ स्थित है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है आरा में या फिर सासाराम में या फिर पहाड़पुर में और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है पाटलिपुत्र में। तो दोस्तों ये गांधी सेतु पुल जो है ना पाटलिपुत्र में स्थित है और दोस्तों पटना का पुराना नाम जो है ना पाटलिपुत्र है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। चलिए देखते हैं यहाँ पे आठ नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि देवलोक का मार्ग किससे प्रशस्त है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ असत्य से या फिर सत्य से या फिर लोभ से और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ दिया हुआ है त्याग से। तो दोस्तों ये देवलोक का मार्ग जो है ना किससे प्रशस्त है, तो दोस्तों सत्य से प्रशस्त है, यानी कि यहाँ पे जो है ना बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे नौ नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि पाटलिपुत्र नगर में क्या प्रसिद्ध है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ ताजमहल या फिर गोलघर और ऑप्शन सी राजमहल या फिर ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ जल मीनार। तो दोस्तों पाटलिपुत्र में जो है ना गोलघर प्रसिद्ध है, यानी कि यहाँ पे जो है ना बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे दस नंबर प्रश्न जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, प्रश्न को देखिएगा कि नरक के दरवाजे कितने होते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ चार या फिर तीन और ऑप्शन सी में आपका दिया दो या फिर आठ। तो दोस्तों नरक के जो है ना तीन दरवाजे होते हैं, यानी कि यहाँ पे जो है ना बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे ग्यारह नंबर प्रश्न को देखिएगा, प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है कि राम प्रवेश के गांव का नाम क्या था। तो फ्रेंड ऑप्शन ए में आपको भिकन टोला या फिर हरिजन टोला और ऑप्शन सी जिवराखन टोला या फिर बसावन टोला। तो दोस्तों राम प्रवेश के गांव का नाम जो है ना भिकन टोला है, यानी कि यहाँ पे जो है ना ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे बारह नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि दानवीर कौन था। तो फ्रेंड ऑप्शन ए में आपका दिया अर्जुन या फिर भीष्म या फिर कृष्ण और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ कर्ण। तो दोस्तों ये दानवीर जो है ना कौन थे वही आप लोगों को बता देना है। तो दोस्तों ये दानवीर जो है ना कर्ण थे, यानी कि यहाँ पे जो ना डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तेरह नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि भारतीय संस्कृति का परिचय किससे होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया आचरण से या फिर संस्कार से या फिर व्यवहार से और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों भारतीय संस्कृति का जो पहचान होता है यानी कि जो परिचय होता है ना संस्कारों से होता है, यानी कि यहाँ पे जो है ना बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
तो फ्रेंड अब चले देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे चौदह नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि विवाह एक संस्कार होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको जो पवित्र या फिर निर्मल, और ऑप्शन सी अपवित्र या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये विवाह जो होते हैं ना ये पवित्र संस्कार होते हैं, यानी कि यहाँ पे जो है ना ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड प्रश्न ये करा है कि किस पुरुष को मृत्यु आ जाने की जानकारी मिल जाती है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका साधक को या फिर असाधक को या फिर मूर्ख को या फिर राजा को। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग को बताना है कि किस पुरुष को मृत्यु आ जाने की जानकारी मतलब मिल जाती है। तो दोस्तों साधक पुरुष को जो है ना मृत्यु आने की जानकारी मिल जाती है, यानी कि यहाँ पे जो है ना ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सोलह नंबर प्रश्न जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड प्रश्न ये करा है कि यह संस्कार किसके द्वारा अनुशासित है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है मनुष्य के द्वारा या फिर वीरों के द्वारा, और ऑप्शन सी परमात्मा के द्वारा, और ऑप्शन डी में है दानव के द्वारा। तो दोस्तों यह संस्कार जो है ना परमात्मा के द्वारा अनुशासित है, यानी कि यहाँ पे जो है ना सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि पटना के किस दिशा में गंगा बहती है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया उत्तर दिशा में या फिर दक्षिण दिशा में या फिर पश्चिम पश्चिम दिशा में या फिर पूर्व दिशा में। तो दोस्तों पटना के जो है ना उत्तर दिशा में गंगा बहती है, यानी कि यहाँ पे जो है ना ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अठारह नंबर प्रश्न क्या करा है कि प्राचीन काल में ब्रह्मचारी कहाँ पढ़ते थे। मोस्ट इंपोर्टेंट ये भी प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा के लिए, इसलिए जो है ना एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया स्कूल में या फिर जंगल में या फिर गुरु के घर में या फिर पाठशाला में। तो दोस्तों प्राचीन काल में ब्रह्मचारी लोग जो है ना कहाँ पढ़ते थे? तो दोस्तों गुरु के घर में पढ़ते थे, यानी कि यहाँ पे जो है ना सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे उन्नीस नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए जो है ना एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा कि भीखन टोला को देखने के लिए कौन आए। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ लेखक या फिर कवि, और ऑप्शन सी है शिक्षक या फिर महात्मा गांधी। तो दोस्तों भीखन टोला को देखने के लिए जो है ना शिक्षक आए, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे बीस नंबर प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसलिए जो ना एक एक क्वेश्चन को जो ना दोस्तों अच्छी तरह से कंसंट्रेट होकर याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को बताना है कि दयानंद का जन्म किस गांव में हुआ था। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ रामनगर में या फिर टंकारा में या फिर अयोध्या में, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों दयानंद का जन्म जो है ना टंकारा ग्राम में हुआ था, और दोस्तों ये टंकारा ग्राम जो है ना गुजरात में स्थित है, यानी कि यहाँ पे जो है ना बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे इक्कीस नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि मेगास्थनीज किसके समय में पटना आया था। मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ अशोक के समय में या फिर मुगल्स के समय में या फिर चंद्रगुप्त मौर्य के समय में या फिर अंग्रेजों के समय में। तो दोस्तों मेगास्थनीज जो है ना चंद्रगुप्त मौर्य के समय में पटना आया था, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
तो फ्रेंड अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन आएगा, बेल आइकन को प्रेस करके जो है ना ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि यहाँ पे हम लोग जो है ना संस्कृत के काफ़ी महत्वपूर्ण है तीस मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का दूसरा पार्ट को देख रहे हैं। इससे पहले हम लोग पहला पार्ट को बता चुके हैं। अगर आप उस क्लास को नहीं किए ना तो इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग उस क्लास को कर लीजिएगा। और इसका पीडीएफ जो है ना हम फ्री में देने वाले हैं। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं ना तो लास्ट में बताएंगे कि आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप में कैसे जुड़िएगा, ठीक है, और ऑनलाइन टेस्ट कैसे दीजिएगा ये भी बताएंगे। तो यहाँ पे वीडियो को पूरा ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे बाईस नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या कराए कि आप लोग को यहाँ पे बताना है कि असहिष्णुता किसकी जननी है। तो यहाँ पे आप लोग को बताना है कि जो असहिष्णुता है ना किसकी जननी है, मातृत्व की या फिर द्वेष की या फिर प्रेम की, और ऑप्शन डी में आपका दिया अहिंसा की। तो दोस्तों ये असहिष्णुता जो है ना ये किसकी जननी है, तो दोस्तों ये जो है ना द्वेष की जननी है, यानी कि यहाँ पे जो है ना बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तेईस नंबर प्रश्न जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड प्रश्न ये है कि देखिएगा कि किसने कहा था कि भविष्य में पाटलिग्राम एक महादिन मतलब एक दिन महानगर बनेगा। ऑप्शन ए में आपको दिया बुद्ध ने या फिर सुखदेव ने या फिर शंकराचार्य ने, और ऑप्शन डी में आपका दिया रामदेव ने। तो दोस्तों भगवान बुद्ध ने कहा था कि भविष्य में पाटलिग्राम महानगर होगा, ठीक है, यानी कि यहाँ पे जो है ना ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे चौबीसवें प्रश्न को देखिएगा ध्यानपूर्वक, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखिएगा कि आलसशाला में आग क्यों लगाई गई। तो फ्रेंड ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ आलसियों को भगाने के लिए, या फिर आलसियों की परीक्षा लेने के लिए, या फिर आलसियों को खाना देने के लिए, या फिर आलसशाला को हड़पने के लिए। तो दोस्तों आलसशाला में आग जो है ना आलसियों की परीक्षा लेने के लिए लगाया गया था, यानी कि यहाँ पे जो है ना बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे पच्चीस नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि कन्यादान संस्कार किस संस्कार में होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ समावर्तन संस्कार में, या फिर उपनयन संस्कार में, और ऑप्शन सी है केशांत संस्कार में, या फिर विवाह संस्कार में। तो दोस्तों ये कन्यादान संस्कार जो होते हैं ना विवाह संस्कार में होते हैं, यानी कि यहाँ पे जो है ना डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे छब्बीस नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, मोस्ट इंपोर्टेंट ये भी प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। तो फ्रेंड प्रश्न ये कराए कि कौमुदी महोत्सव किस ऋतु में मनाया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया बसंत ऋतु में, या फिर वर्षा ऋतु में, या फिर ग्रीष्म ऋतु में, या फिर शरद ऋतु में। तो दोस्तों ये कौमुदी महोत्सव जो है ना ये शरद ऋतु में मनाए जाते हैं, यानी कि यहाँ पे जो है ना डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है।
तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे सत्ताईस नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि धूर्त कृत्रिम आलस दिखाकर क्या ग्रहण करते थे। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ दान या फिर धन, और ऑप्शन सी है भोजन, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ जल। तो दोस्तों धूर्त कृत्रिम आलस दिखा करके जो है ना भोजन ग्रहण करते थे, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अट्ठाईस नंबर प्रश्न जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड प्रश्न ये है कि देखिएगा कि भारत में किस महान परंपरा को सुनाया जाता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ शास्त्रों को या फिर शस्त्रों को या फिर लोभ को, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ कलह को। तो दोस्तों भारत में जो है ना ये शास्त्रों मतलब ये शास्त्रों को परंपरा को सुनाया जाता है, ये महान परंपरा होता है शास्त्र, यानी कि यहाँ पे जो है ना ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे उनतीस नंबर प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड प्रश्न ये रहा है कि अक्षर आरंभ कैसा संस्कार है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया विवाह संस्कार या फिर शिक्षा संस्कार या फिर उपनयन संस्कार, और ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये अक्षर आरंभ जो है ना ये मतलब कौन सा संस्कार है वही आप लोग को बताना है। तो दोस्तों ये अक्षर आरंभ जो है ना यह एक प्रकार का कौन सा संस्कार है वही आप लोग को बताना है। तो यहाँ पे जो है ना ऑप्शन नंबर कौन सा राइट आंसर होना चाहिए, तो ये शिक्षा संस्कार है जो कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे लास्ट प्रश्न जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि वीरेश्वर नामक मंत्री कहाँ मतलब रहते थे। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको भोजपुर में या फिर राजगृह में या फिर मगध में या फिर मिथिला में। तो दोस्तों ये वीरेश्वर नामक मंत्री जो है ना मिथिला के मंत्री थे, यानी कि यहाँ पे जो है ना डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे हम लोग काफ़ी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे अगर आप लोग को ये तीस परसेंट में से कितना परसेंट आप लोग सही आंसर दे पाए, इसका जवाब जो है ना आप लोग इसी वीडियो में हमें कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी को टेस्ट देना है तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए, आप लोग को बताएंगे कि टेस्ट कैसे दिया जाता है और पीडीएफ जो भी जिसको भी लेना है ना तो पीडीएफ भी कैसे लिया जाता है तो सारा कुछ बताएंगे। और दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट बात कि अगर आप अभी तक व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं ना तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर हो गया six two zero six zero seven six five six nine, ठीक है। तो इसमें आप लोग जो है ना हाई बोलिए आपको जो है ना व्हाट्सएप ग्रुप पे जो है ना ऐड कर दिया जाएगा, जोड़ दिया जाएगा, ठीक है। और दोस्तों ये मतलब ये, ये आपका एच डब्ल्यू क्वेश्चन हो गया, इसका आंसर जो है ना आप लोग इसी वीडियो में कमेंट करके बताना है कि आलस कथा पाठ कहाँ से संकलित है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका जो महाभारत से या फिर रामायण से या फिर मेघदूत से, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है पुरुष परीक्षा से। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या लगता है फटाफट से जल्दी से जो है ना इसी वीडियो में हमें कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। और चलिए आप लोग को लेके चलते हैं कि ऑनलाइन पीडीएफ आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, और ऑनलाइन टेस्ट कैसे दिया जाता है।
तो फ्रेंड टेस्ट को देने के लिए जो है ना आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउजर पे चले आना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे सर्च बार में आपको सर्च करना पड़ेगा मेजर टारगेट्स डॉट कॉम। तो यहाँ पे स्पेलिंग को ध्यान से देखिएगा दोस्तों, major targets T A R G E T S dot com, ठीक है। तो मेजर टारगेट्स डॉट कॉम जैसे लिखिएगा ना तो गूगल पे इस तरह का इंटरफेस आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ना इसमें आप लोग को क्लिक नहीं करना है, बल्कि थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखना पड़ेगा मेजर टारगेट्स डॉट कॉम, ठीक है। मतलब ये नेम हो गया मेजर टारगेट्स डॉट कॉम। जैसे ये वाले लिंक पे क्लिक कीजिएगा ना तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे जो है ना क्लास टेन के सभी विषय का ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पे online test free P D F को यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट के बटन पे क्लिक करके जो है ना आप लोग यहाँ पे आज का ऑनलाइन टेस्ट को दे दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे स्टार्ट के बटन पे क्लिक कीजिएगा ना तो यहाँ पे आपका टेस्ट जो है ना मतलब स्टार्ट होने हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे पंद्रह में से पंद्रह सही करके दिखाना है, ठीक है। टेस्ट दे करके सभी प्रश्नों का जो यहाँ पे धुआं धुआं कर देना है, ठीक है। तो इसका टेस्ट जो है ना जरूर दीजिएगा। और यहाँ पे आप लोग को जो है ना यहाँ पे बहुत ही जल्दी यहाँ पे कंटेंट भरने वाले इस वेबसाइट पे, ठीक है। आप लोग को जो है ना सारा कंटेंट यहाँ पे मिलेगा, क्लास टेन की जितने भी क्लास होते हैं ना हमारे यूट्यूब चैनल पे सारा कंटेंट यहाँ पे आपको मिलेगा अवेलेबल, ठीक है। तो इसको जो है ना आप लोग हमारी से मतलब मेजर टारगेट्स डॉट कॉम को जो है ना जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, ठीक है, ताकि यहाँ पे जब भी कोई कंटेंट डालें ना तो आपको इन्फॉर्म हो जाए और आप जो है ना इजीली पी डी एफ को डाउनलोड कर सकते हैं अपने दोस्तों में, मतलब पढ़ करके जो है ना काफ़ी अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि वो भी जो है ना बोर्ड परीक्षा में काफ़ी अच्छे मार्क्स ला ला सके। तो दोस्तों फिर मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो पे। Thank you.